नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंख करना अवियोपेटिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बताएंगे आपको ऐसा जादुई नुस्का एक ऐसा सन स्क्रीन जो अब कर्भी के दिन जो आने वाले हैं इसमें आपके लिए बहुत अच्छा काम करेगा, रामबान काम करेगा हम लोग बजार में जाते हैं, सन स्क्रीन खरीते हैं और आप यह ऐसास करेंगे कि 80% लोगों के वहाँ सन स्क्रीन लगाने पे जलन होने लगती है धूप की रोशनी से आपको जलन मिले तो बात समझ में आती है लेकिन 80% लोग ऐसे हैं जिनको वहाँ सन स्क्रीन लगाने से जलन होने लगती है क्योंकि वहाँ जानते हैं कि उसमें दिंक ऑक्साइड मिला है वहाँ जानते हैं कि उसमें हानफुल पेनिट्रेशन जो आपका SPF 30 तक का पेनिट्रेट कर जाते हैं वहाँ हानफुल केमिकल्स मिले हैं, पेंजोइट मिला है, तमाम केमिकल्स मिले हैं और वहाँ आपकी स्किन को नुकसान पहुचा रहे है कई रिसर्च यहाँ भी कहती है इसमें कई ऐसे तत्व है जिनसे आपको स्किन कैंसर तक हो सकता है तो एक आप सन की रेस को रोपने के लिए उस स्किन कैंसर से बचने के लिए आप पहले से ही एक ऐसा solution लगा रहे हैं जो आपका संभावित कौज हो सकता है skin cancer का या सब में नहीं है लेकिन आप Google करेंगे तो आप देखेंगे कई research इसके विशाय में बात करती है हम आपको बताएंगे ऐसा sunscreen जो आप घर में बना सकते हैं और जो रामबान हैं इसकीन को nourishment करने का माध्यम है और आपको स्वस्थ रखने का माध्यम है और यहाँ सारी चीजे मातर पांच रुपए के नुस्खे में आपकी गर्मिया जो है वहाँ पहले से और खुबसूरत बीतेंगी खुबसूरत in the sense relaxed बीतेंगी और इसी के तहट हम आपको यह सनिस्कीन बताएंगे बहुत कारगर नुस्का है साथियों और उन चीजों का नुस्का है जो आपके यहाँ मौजूद है घर पे मैं फिर निवेदन करूँगा जैसा मैं हर वीडियो में करता हूँ कि यहाँ जो बजार में समान उपलब्द है यहाँ मार्केटिंग के अलावा कुछ नहीं है आप सोचिए एक बालीवूट की हिरोईन जो स्वेम आड़ी मर्सेडीज में बैट के चलती है चारो तरफ उसके काले रंग के परदे कार में लगे रहते हैं वहाँ जो है इस्टूडियो में उतरती है एर कंडिशन्ड इस्टूडियो के अंदर प्रवेस करती है वहाँ पे एक बड़े से लैंप को दिखा के फोटू किचाती है जिसको कहा जाता है साब सन इस्क्रीन सन इस्क्रीन जो है वहाँ देखिए वहाँ सन इस्क्रीन से बच रही है और वो महिला फिर वहाँ से वापस जाती है बालीवोड या हालीवोड मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा है हर आदमी की रोजी रोटी आदमी पैदा करे लेकिन हम लोग मिडिल क्लास लोग है हमें क्या करना है हमें ये सोचना है दूसरा क्या करना है बहुत महत्व नहीं है उसके बाद वो जो हिरोईन होती है आदा कारा होती है वाँ उसे स्टूडियो से निकलती है फिर चाई में ही उसकी Mercedes सैडों में खड़ी रहती है और डी खड़ी रहती उसमें बैठती है फिर अपने महलूपी घर में चली जाती है और वहाँ पर वो यही सब नुस्के करती है जो हम आपको बता रहे हैं लेकिन बेश्टी क्या है बेश्टी है वहाँ सनिस्कीन जो 800-900 रुपए का होता है आप लोग SPF की ड सनिस्कीन पड़ी हो आप उसका एक बार जो उसमें केमिकल दिये हैं उसको गूगल जरूर करिएगा और इस वीडियो में आपको जो नुस्का बता जा रहा है उसके न्यूटेंट्स को भी आप गूगल कर लीजेगा फिर आप सेम देखिएगा आपके आपके बच्चों कि आप हमाई साथ हमेशा जुड़े रहते हैं तो मेरा भी हुसला बढ़ता है कि आपको नई नी चीज लाओ इसी संखला में आपके लिए आज मैं जादूई सनिस्क्रीन लाया हूं पांच रुपए गया सनिस्क्रीन आपके चेरे को हमेशा के लिए चमकाएगा भी धूप उससे भी बचाएगा पिग्मेंटेशन को करेगा ड्राइ स्कीन को करेगा और आपको कॉंफिटेंट बनाएगा चलते साथियों बताते हैं आपको जादूई नुस्का आपको साथियों घर में सनिस्क्रीन बनाने के लिए कुछ नहीं करना है बहुत ज्यादा आपको उसका जो ऊपर का पोर्षेन जो उसको जो घ्रेडिंग वाला कोई आपके पास अमान ओ जिससे आप पनी-रनी जिससे प्रेट करते हो ऊपी आते हैं स्टील के पनी जिससे घ्रेट करते हो या फिर पिर कुछ ना हो तो चाकू से आप उसके उपर के छिलके को खरोच है इस जो खुर्चन है इसको आप ले लीजे याणि जो ऑरेंज है उसके चारों तरफ का उपर का जो पील होता है अंदर सफेद भाली खुर्चन और ने पाये, जो और Ris化 कलर का जो और रेंज कर लीजे उसको निकाल लीजे और उसको आप रख लीजे अब करिए ये कि सबसे पहले आप एक पतीला लीजिए एक बाउल लीजिए वो एक क्या कहते हैं भगोना लीजिए उस भगोने में आप पानी भर लीजिए उस पानी को बॉल कर लीजिए उस भगोने के अंदर एक छोटा भगोना रखिए जिसमें कि आप coconut oil यानि नारियल का तेर आप जो है छै आट दस दस बड़ा चमच जितना आपकी ज़रुवत हो दस या खपत हो जिससाब से आपकी खर्चा हो उसका दस चमच आप बड़ा चमच टेबिल स्पून coconut oil डाल लीजिए और वहाँ जो आपने खुर्चन निकाली है जेस्ट जिसे कहते हैं औरेंज की जो निकाली है उसको आप उसी coconut oil में डाल दीजिए यानि एक भगोना बॉil कर रहा है भगोने के अंदर एक छोटा भगोना है जिससे आपको डारेक्ट हीट ना दें मकसद यह है कि जो आपका ओरेंज है और coconut का तेल आग पकड़ लेता है तो आपको उसके अंदर हो आग नहीं पकड़ेगा तो उस पानी जो आपका जग है पानी का जो भगोना है उसके अंदर जो छोटा भगोना है उसमें coconut oil और वहां जो आपके औरेंज की पील की खुर्चा निखटा करिए उस खुर्चन को डाल लीजिए उसको आप 20 मिनिट तक बॉयल कर लीजिए 20 मिनिट तक उस पानी को उबलने दीजिए पानी में तेल को बलने दीजिए 20 से 25 मिनिट बाद उसको आप निकाल लीजिए और एक काम करिएगा उसमें पिंच बर बहुत चुटकी बर हल्दी यानि टर्मरिक डाल लीजिएगा तो तीन चीजे हो गए आपके औरेंज पील जिसको जेस्ट कह लेगी उसको पीस लीजिए पीस के वो चुटकी बर उसमें हल्दी डाल दीजिए 25 मिनिट उसको बॉल करने के बाद उसको आप इस टोक पर से गैस पर से उताल दीजिए और उसको आप छान लीजिए छानने में आपको बड़ा अच्छा सा ओरेंज कलर का एक कोकोनट ओल त का SPF 5 होता है तर्मरिक का SPF और यहां जो औरेंज है यहां सब मिलके इसको पांच का 50 कर देंगे आप पांच की संख्या पे ना जाईएगा जब इसमें तर्मरिक मिल जाएगा और जब औरेंज पील का जेस्ट मिल जाएगा तो यहां 50 SPF के वराबर काम करेगी इतना कुप में निकलिए तो कोशिश तो करिए चेरे पे कबरिंग रखें लेकिन किसी समय नहीं भी हो पा रहिए तो यहां जो आपका medical formula है coconut oil प्लस टर्मरिक प्लस Orange Peel यहाँ जो है संत्रे की Peel यहाँ जो है आपके चेरे पे आभा लाएगी चमक लाएगी आपको Sun Screen से बचाएगी आपकी skin के दमान troubles को तोचा के खतम करेगी और आपको चमकाती रहेगी आप इसको करिएगा साथियों इस Sun Screen को जादूई और हमको बताईएगा और आप फोटो भी हमारे WhatsApp पर भेजिएगा जो लोग साथि यह Sun Screen को बनाएगा वाँ फोटो भी हमारे WhatsApp पर पूझे हमें अपना प्रयास सफल होता नजर आएगा अगर आप हमसे जुड़े रहेंगे आप comment portion में लिखिए ताकि समाज को इसके बारे में पता लग सके सजकता हो सके मन में कोई Query हो साथियो तो हमें आप Query WhatsApp कर सकते हैं या यूटूब notification panel में लिख सकते हैं वीडियो साथियो अगर आपको अच्छा लगा हो इस वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा आपने चैनल को सब्स्राइब करा होगा और साथियों को परिवार में रिष्टेदारों में प्रेडित करिएगा और बेल आइकन को क्लिक करके सबसे नया वीडियो प्राइड करते रहिएगा आपकी साथियों गर्मिया बहुत अच्छी बीते बच्चों के साथ आप खूब गूमे यहाँ पर मैं कहना चाहूंगा एक दिन मालिए संडे थरस्डे फ्राइडे जिस दिन भी आपकी छुट्टी होती हो एक दिन अपने परिवार के लिए जरूर रखिए और धूप पे घूमिये सब को नारियल का तेल लगा के एक और फाइदा एसका है कि यहाँ आप पूरे सरीव पे लगा सकते हैं जो आप क्रीम होती है उसको आपके बहल चेहरे monitor लगाएंगे लेकिन यहाँ जो आपका मिश्चर है ऊरेंज पील कोकोनाट वैट और तर्मरिक इसका मिश्चर है इसको आप पूरे सरीर पे लगा सकते और सन स्क्रीन से बचके अगर गुवा साइड है तो सी बीच का आनन लीजे और अगर किसी शहर में है अपनी छट पे आनन लीजे आप पार्कों में नदी किनारे आनन लीजे धूप से न डरिये हमने आपको विकल्ब दे दिया वीडियो सातियों आगे बढ़ाईएगा ये आपसे निविदन है आपका सातियों हमारे साथ इतनी दे रहने के लिए अपना किम्ती वक्त हमारे साथ बिटाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद क्यों हमारे से की न थार हुआएगा अप्रौन झाल